तैयार। आज फिजिक्स में मचाते हैं।
ये तो बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है यार, मतलब बहुत प्यारा क्वेश्चन, मतलब ये तो कितने लोगों का डाउट होता है यार, मतलब this is like something widely propagated misconception in physics. और पर एक एग्जाम्पल सोचो ना तो ये बिल्कुल क्लियर हो जाता है। ये बहुत वाइडली प्रोपेगेटेड मिसकॉन्सेप्शन और ये HC Verma बुक में बहुत अच्छे तरीके से लिखा भी हुआ है, अगर आप थियरी पढ़ो तो, है ना। खैर हमने नोट्स में पढ़ी हुआ है सब कुछ। Can, can kinetic energy of a system be increase without applying any external force on the system, है ना। क्या इंटरनल force kinetic energy को इंक्रीज कर सकते हैं? ध्यान से सुनो, अभी डाउट आता क्यों है? क्योंकि अपन इस तरह की इक्वेशन पढ़ लेते हैं, work done by all the force equal to change in kinetic energy, work done by external force equal to change in kinetic plus change in potential energy. अब ये सब दिमाग में कुछ कुछ मिक्स होता है और दिमाग हमें, दिमाग गलत कॉन्सेप्ट खुद ही बना लेता है, सब आपस में मिक्स हो जाता है दिमाग में। तो फिर लगता है कि अच्छा, क्योंकि अपन मोमेंटम वाले चैप्टर में पढ़ते हैं ना कि external force ही एक्सेलरेशन दे सकता है सेंटर मास को, तो हमारे मन में डाउट बढ़ जाता है कि मतलब external force ही kinetic energy चेंज कर सकता है, internal forces kinetic energy change नहीं कर सकते। This is wrong. Be increase without applying any external force होता है, आंसर इज यस। आप बिना external force के भी kinetic energy चेंज कर सकते हो, आप इंटरनल force से भी kinetic energy चेंज कर सकते हो और बिल्कुल कर सकते हो आप। समझ में आई है ना? हाँ, देखो इस इक्वेशन से ही दिख जाएगा तो मैं ये वाली चीज, work done by all the force में कौन कौन से फोर्सेस होते हैं, वर्क डन बाय एक्सटर्नल है ना, इसी है ना, plus work done by internal, this is equal to change in kinetic energy. अरे भाई अगर external force जीरो भी हो गए तब भी तो आपका पता है kinetic energy चेंज हो सकती है, जो इंटरनल force है वो kinetic energy को चेंज कर सकते हैं। तुम कहोगे ठीक है सर इक्वेशन तो देख ली सर, पर एग्जाम्पल तो दो सर, ऐसे फीलिंग नहीं आ रही। ले बेटा, ले बेटा, कितने एग्जाम्पल लेगा ये देख। तुम कहोगे सर समझा भी तो इतना समझ में नहीं आता ऐसे देख के, तो देख लो भैया, एक प्रो, प्रो, प्रोटॉन <coughs> इलेक्ट्रॉन सबसे अच्छा एग्जाम्पल है यार। इन दोनों को सिस्टम मान लो, ये दोनों तुमने सिस्टम मान लिए, तो ये दोनों एक दूसरे पे जो अट्रैक्टिव कूलम force लगा रहे हैं, भाई ऐसे भागोगे तो कहां, ये दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं ना कूलम force से, है ना। तो ये सोचो ये इंटरनल force है और इनिशियली ये दोनों रेस्ट पे थे, है ना, तुम्हारे इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन इनिशियली रेस्ट पे थे, है ना, हाँ ठीक है। तो अब इन पे ये कूलम अट्रैक्शन लग रहा है, कूलम इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन, ये इंटरनल force है और इसने इनको मूव करना चालू करा, मूव करना चालू करा मतलब स्पीड आई, स्पीड आई मतलब kinetic energy आई, तो कर तो दिया इंटरनल फोर्सेस ने kinetic energy को चेंज। ऐसे यहां पर भी देख सकते हो, दो प्रोटॉन इनिशियली रेस्ट पे थे, इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन ऐसे लग रहा है और डिस्प्लेसमेंट भी उसी डायरेक्शन में हो रहा है ना, तो देखो रेस्ट पे थे फिर दोनों के पास स्पीड आ गई, तो बिल्कुल कर सकते हैं यार, यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी kinetic energy में कन्वर्ट हो जाती है यार, बिल्कुल कर सकते हैं। Internal forces can change the kinetic energy, yes they can.